हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने चैनल Target Gurukul पर। अगर आप भी लखनऊ यूनिवर्सिटी से इंग्लिश से पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, एमए करना चाहते हैं इंग्लिश से, तो आपके लिए वीडियो इम्पॉर्टेंट रहने वाली है। इसमें हम आपको बताएंगे कि आप ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद कैसे लखनऊ यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेंगे और क्या यहाँ पर सीट्स हैं, इसकी फ़ीस कितनी है पर सेमेस्टर की, कोर्स की ड्यूरेशन कितनी रहेगी और साथ ही साथ यहाँ पर इसका सिलेबस क्या रहेगा, क्योंकि आपका जो एलयू है लखनऊ यूनिवर्सिटी वो एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू आपका यहाँ पर सिलेक्शन लेता है एमए में, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन में। तो पीजी अगर आपको करना है तो एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा, लेकिन कुछ जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है ये आपको जाननी ज़रूरी है as a beginner PG student, PG aspirants, ठीक है। तो पहले हम देखेंगे कि यहाँ पर टाइप क्या रहेगा। एग्ज़ाम के टाइप का मतलब है कि क्या आपका रेगुलर कोर्स होगा या सेल्फ फाइनेंस का होगा। तो यहाँ पर जो एमए इंग्लिश है ये आपको रेगुलर कोर्स यहाँ पर प्रोवाइड कराएगा, ठीक है। साथ ही साथ अगर हम सीट्स की बात करें तो यहाँ पर आपको टोटल इंग्लिश की इस फैकल्टी में यहाँ पर 200 सीट्स देखने को मिलेंगी, ठीक है, जहाँ पर आपका जो एंट्रेंस एग्जाम होगा वो 200 सीट्स के लिए फाइट रहेगा, ठीक है, फाइट करेगा। और फिर पर सेमेस्टर फीस अगर हम बात करें तो चार हज़ार एक सौ बीस, four thousand one hundred twenty आपकी पर सेमेस्टर फीस रहेगी और जो कोर्स की ड्यूरेशन है वो आपकी फोर सेमेस्टर की रहेगी। फोर्थ सेमेस्टर मतलब आपका टू ईयर, दो साल, दो साल का आपका कोर्स रहेगा, ठीक है। यानी कि पर सेमेस्टर अगर आपकी फीस देखी जाए तो इसको आप फोर से इंटू कर लें तो आपका जो पोस्ट ग्रेजुएशन का जो टोटल फीस होगा वो निकल कर दो साल का आ जाएगा, ठीक है। फिलहाल इतना। लेकिन सबसे जो मुख्य प्रॉब्लम बच्चों को फेस करनी हो रही है वो ये है कि एलयू का जो भी प्रोस्पेक्टस, जो भी ब्रोशर आया है उसमें कहीं पर सिलेबस नहीं मेंशन किया गया है। तो सिलेबस क्या होगा, सिलेबस के लिए बच्चे बहुत ज़्यादा चिंतित हैं, तो इसी को लेकर के आपका सिलेबस क्या है इस पर भी नज़र डाल देते हैं। लेकिन उससे पहले चीज़ें समझ लेंगे तो आपको सिलेबस क्लियर हो जाएगा कि जो भी आपने अभी तक पढ़ा हुआ है ग्रेजुएशन में, क्योंकि आप एक पर्टिकुलर एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं और आपने ये सोचा भी है कि हमें इस स्पेसिफिक सब्जेक्ट से आगे चल के कहीं ना कहीं टीचर बनना है या कुछ और करना है, और वो सब्जेक्ट आपका इंग्लिश है। तो अगर आपने इस स्पेसिफिक सब्जेक्ट को लिया है तो अब आप इतने सिंसियस हो गए हैं कि आपको यहाँ पर फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और जो थर्ड ईयर है उसका नॉलेज होना कंपलसरी है, क्योंकि आप इस सब्जेक्ट को लेकर के चले हैं। ग्रेजुएशन में आपने जो कुछ भी पढ़ा है वही आपका पूछा जाएगा, ठीक है, उसके बाहर कुछ नहीं आएगा, लेकिन सब कुछ आपको थरली पढ़ना होगा।
डिटेल में पढ़ना होगा ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन इन तीन साल में जितना भी आपने पढ़ा है वहाँ से पूछ लिया जाए तो आप उसे छोड़ कर ना आए, उसे सॉल्व करके ही आए। ठीक है, तो देख भी लेते हैं, अगर आप लखनऊ यूनिवर्सिटी से बिलोंग नहीं करते हैं, अगर आपने लखनऊ यूनिवर्सिटी का सिलेबस नहीं देखा है, वैसे कई यूनिवर्सिटीज़ जो होती हैं सबका लगभग एक ही सिलेबस रहता है, ठीक है, क्योंकि जो सिलेबस तैयार किया जाता है वो आपका ग्रेजुएशन लेवल का होता है और ग्रेजुएशन लेवल में आप जितने भी यहाँ पर ऑथर्स को पढ़ते हैं वो सभी आपको इस ग्रेजुएशन लेवल पे मिलेंगे। हालांकि हो सकता है कि फर्स्ट सेमेस्टर में आपने किसी ऑथर को पढ़ा, सेकंड फोर्थ में आप किसी अन्य यूनिवर्सिटी में किसी अदर आप ऑथर को पढ़ेंगे, लेकिन आपको ग्रेजुएशन में कंप्लीट एक पूरा जो प्रोसेस चलता है कि जो एक सब्जेक्ट तैयार किया जाता है, पूरा सिलेबस, ठीक है, वो आपको यहाँ पर देखने में आता है। तो ग्रेजुएशन का पूरा आपको तैयार करना है, इसके लिए पढ़ना क्या है ये भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए सिलेबस है लखनऊ विश्वविद्यालय का, फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर के सिक्स सेमेस्टर तक, यानी कि तीन साल का, ठीक है, हर एक साल में आपके दो सेमेस्टर होते हैं। उसको ध्यान में रखते हुए, उसको ध्यान में रखते हुए अगर हम इंग्लिश लिटरेचर की बात करते हैं, ठीक है, तो इंग्लिश लिटरेचर में का ये जो पूरा आपका दिखा है, जिसमें आपकी पोइट्री भी आती है, जिसमें आपका पोइट्री मिल जाएगा, शॉर्ट फिक्शन आपको मिल जाएगा, शॉर्ट स्टोरी वगैरह, ठीक है, ड्रामा, प्रोज, फिर पोइट्री का जो रोमांटिक और विक्टोरियंस यहाँ पर ईरा है वो आपको देखने को मिलेगा, फिक्शन, ठीक है। ये आपके पेपर्स हैं, इन पेपर्स को आप जो भी दिया हुआ है उसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से पढ़िए, क्योंकि आपने पढ़ा हुआ है तो हम आपसे एक्सपेक्ट करते हैं, विश्वविद्यालय आपसे एक्सपेक्ट करता है कि अब आपको सिर्फ अपने एंट्रेंस एग्जाम के लिए एक चीज़ की ज़रूरत है, वो है रिवीजन। ऐसा कुछ भी आपसे नहीं पूछा जाएगा जो आपने नहीं पढ़ा होगा, वही पूछा जाएगा जो आपने पढ़ा है, क्योंकि आप तीन साल वो विषय पढ़कर आए हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ जो भी दिया हुआ है, अगर आप नहीं भी तो जाकर के एलयू की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो जो भी सिलेबस है आप उसे अच्छे से, बहुत ही अच्छे से यहाँ पर पढ़ें, ठीक है। बाकी अगर आपको पूरा नॉलेज है, पढ़ा हुआ है, तो एक बार रिवीजन भी कर लीजिएगा। ये बिल्कुल मतलब दिमाग में शंका ना रहे आपके कि एंट्रेंस का सिलेबस अलग होगा, अलग बिल्कुल भी नहीं है, जो कुछ है जो आपने पढ़ा है सब वही है, ठीक है। यहाँ पर जो भी आपका पोइट्री, प्रोज, ठीक है, ड्रामा, जो ड्रामा आपने पढ़े हैं अपने तीन साल के इस पूरे पीरियड में, वही आपको यहाँ पर पूछेगा। जो भी सिलेबस है वो आपके सामने है, बस आपको पढ़ना है, जो भी आपने अभी तक पढ़ा है बस आपको वही पढ़ना है, ठीक है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अदर सब्जेक्ट्स पे जो है आपका इसी तरह का बना हुआ है, उसे भी जाकर वॉच कीजिएगा, और जो भी वीडियोज़ हैं हम बहुत ही जल्द आ रहे हैं। Thank you so much.